हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo X100 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फोन की वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फोन में वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम आती है तो इसकी सॉल्यूशन के लिए आपको करना क्या है। देखिए सबसे पहले तो मोबाइल फोन की ना एपीएन सेटिंग को आपको रीसेट करना है। मोबाइल फोन की एपीएन सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको है ना ऊपर की साइड ये ऑप्शन मिल जाता है नेटवर्क एंड इंटरनेट का, इसे आपको टैप करना है। इसके अंदर आपको ये SIM card and mobile network पे टैप करना है, ठीक है। इसके अंदर आपको अपने फोन की सिम सेलेक्ट करनी है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये एक्सेस पॉइंट नेम पे टैप करना है। इसका अगला पेज आपका एपीएन का होता है। इसमें आपको राइट साइड के टॉप पर ये थ्री डॉट का ऑप्शन आपको टैप करना है। तो आपका एक छोटा सा पेज ओपन होता है। इसमें आपको रीसेट टू डिफॉल्ट लिखा हुआ मिलता है, इसे आपको टैप करना है। आपको नीचे लिखा हुआ आ जाता है रीसेट डिफॉल्ट एपीएन सेटिंग। इस तरीके से मोबाइल फोन की एपीएन सेटिंग को रीसेट करना है, ठीक है। अब देखिए अगला काम करना क्या है, मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है हमारे फोन की नेटवर्क सेटिंग कभी कभार ठीक से काम नहीं करती है, जिसके कारण फोन में वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम आती है, ठीक है। तो मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, जैसे रीसेट लिखा हुआ है, ठीक है। आपको नीचे की साइड रीसेट ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको इस सेटिंग में लेकर आएगा। रीसेट ऑप्शन की सेटिंग टैप करनी है। इसके अगले पेज में सबसे ऊपर ये reset wifi mobile and Bluetooth पे टैप करना है। आप ये जो तीन सेटिंग देख रहे हैं ना, वाईफाई, मोबाइल डेटा, ब्लूटूथ, ये तीनों सेटिंग मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग के साथ रीसेट हो जाती है। आपको नीचे की साइड इसे रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे अपने मोबाइल फोन का स्क्रीन लॉक एंटर करना है। इसके बाद आपको इसे राइट क्लिक करना है। आपको नेक्स्ट पेज में सबसे नीचे रीसेट सेटिंग का ये ऑप्शन दोबारा टैप करना है। आपको नीचे लिखा हुआ आ जाएगा यहाँ पे network setting have been reset. इस तरीके से मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है, जिससे फोन की वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम सॉल्व होती है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम करना है क्या, मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करना है। इसके लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से थोड़ी देर तक दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज आएगा ये वाला, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, mobile phone automatic switch off हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले तो मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। <clears throat> सेटिंग पेज में आपको है ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिलता है सिस्टम अपडेट का, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज फोन को रीसेट करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। मोबाइल फोन को रीसेट करने के लिए मोबाइल फोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर ये सर्च आइकन का ये ऑप्शन आपको टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, जैसे रीसेट लिखा हुआ है, ठीक है। आपको नीचे की साइड ना रीसेट का ये ऑप्शन शो होगा, रीसेट पे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको इस सेटिंग में लेकर आएगा। रीसेट ऑप्शन की सेटिंग टैप करनी है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे erase all data factory reset पे टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन मोबाइल फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने हैं, इससे आपके फ़ोन की वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।